तो देववठी एकादशी ना दिवसे मात्र आ एक जग्या उपर एक लोटो पाणी छाटी दे जो आखो वर्ष घरमा धन धान्यना भंडार भरेला रहे शे मित्रो जो तमारा घरमा धन्नी आवक न थती होए अने घरमा आवक करता जावक वधती जती होए तेमज घरमा गरीबी अने नकारात्मक उर्जानों वाश होए तो तमारे आ बधी समस्यावने दूर करवा माते देवठी एकादशी ना दिवसे आ विशेश उपाय करवोज जो मित्रो देववठी एकादशीना दिवसे, आ सरण अने विशेश उपाय करवाथी, तमारा तमाम कष्टो दूर थाई जशे, अने घर मां सुख अने सम्रुधी आवशे मित्रो लोको जानता अजानता एवी भूल करी देता होई छे, जेना कारणे तेना घर मां गरीबी आवे छे, अने नकारात्मक उर्जा घर करी जाए छे, अने ते समस्या वधारे पड़ती वध्वा लागे, त्यारे तेना कारणे घर मां जगडाओ पन वध्वा लागे छे, स अपणा घमाशू थई रहिऊं छे। अवश्य करवानों छे। तमारे अउपाय सवार्थी लईने सांजना पांच वाग्या सुधीमा करी नाखो जोईए। अउपाय करता पहला तमारे अमुक वातोनू खास ध्यान राखवानू छे। आ शुब दिवसे जो कोई तमारा आम्रले कोई आवे तो तेने खाली हाथे पाचा क्यारे न मोकलवा जोईए। कोईने कोई वस्तू तेओने अवश्य आपवी जोईए। तमारी जेपन शक्ती होए। ते प्रमाणे तेमने कईक तो आपवू जोईए। मित्रो तमारे आ वातनू विशेश ध्यान राखवानू छे। तोज तमारो आ उपाय सफर थशे। मित्रो आ दिवसे तामसिक भोजन ग्रहन न करवू जोईए। जे कोई पण उपाय करवा मांगे छे। तेने कोईनी निन्दा न करवी जोईए। वृद्ध लोकों ने साचववा जोईए। मित्रो आ उपाय करवा माटे सवथी पहला सवार माँ वहलू उठी जवानू छे। अने गंगास नान करवानू छे। मित्रो जो तमे गंगा स्नान नथी करी शकता, तो नहवाना पाणी मा थोड़ू गंगा जल नाखी ने स्नान करी शको छो, आरिते तमारे पवित्र थई जवानू छे, पछी तमारे पिया रंगना कपडा पहरवा जोईये, अथवा तो लाल रंगना वस्त्रो पहरवाना छे, दिवसे माता लक्ष्मी माटे गायना घीनो दिवो करवो, जो ये तेमा माता लक्ष्मी माटे सुगंधित बत्ती सलगाववानी छे, अही तमारे अग्रबत्ती नहीं पन धूप बत्तीनो उप्योग करवानों छे, त्यार पछी माता लक्ष्मी ने सफेद रंगनी मिठायो मित्रो तमे आजना दिवसे । खास उपाय करी रहो छू, अथवा तो करी रही छू, तेनो मने विशेश लाब प्राप्त थाए, तेली हूँ प्रार्थना करू छू, हूँ साचा हरद्य थी तमने विननती करू छू, मारी इच्छा पूर्ण कर जो, आवी रिते, तमारे माता लक्ष्मी ने दिल्थी कहवान छे, मित्रो पची तमारे एक लोटो लेवानों छे, पची ते लोटामा शुद्ध पाणी लेवानु छे, मित्रो त्यारबाद तेमा थोडू गंगाजर नाखवानु छे, जो गंगाजर न होए, तो तमे गवमुत्र पर नाखी शको छो, पची एमा एक चप्टी हलदर ना नाखवानी छे, उपरांत थोड़ा पीला फूल पर नाखवा छे, एक लविंग नाखवनु छे, बे दाणा मरी नाखवाना छे, हवे मित्रो आवी रिते एक लोटो जड तैयार करवानु छे, पची तमारे तेने तमारा पूजा स्थान मा राखी देवानु छे, एकले के स प्रथम माता लक्षमी ने ते लोटो अरपण करवानु छे, पची तमारे प्रार्थना करवानी छे, हवे मित्रो तमारे ते माथी थोड़ू जड तमारा जम्णा हाथ मा लेवानु छे, जड थोडूंज लेवानु छे, जे तमारी हतेली मा समाई जाय, पची तमारे एक मं बोलवानों छे, जे आ प्रमाणे छे. ओम महालक्ष्मी नम, मित्रो आरिते आ मंत्र त्रण वखत बोलवानों छे, त्यार बाद ते जडने तमारा माथा उपर फेरववानू छे. पची, तमारा घर नो जे मुख्य दर्वाजों छे, जे माथी तमे तमारा घर मा प्रवेश करो छो, ते दर्वाजा उपर थी आ जडने फेंकी देवानू छे, तमारा जे हाथ मा जड हतू तेने फेंकवानू छे. मित्रो, आवी रिते तमारे तमारा घर ना मुख्य द्वार पर थी जड फेंकवानू छे. मित्रो, आवी रिते तमारे आ सरण उपाय करवानू छे. मित्रो घर मा आ पवित्र जडनो छंट काव थाई गया पची बहार पन थोडू जड फेंकवानू छे. पची तमारा लोटा मा थोडू जड रही जाए छे. ते जडने तमारा कर्मस्थाने लई जवानू छे. एटले के तमे ज्या कार्य करो छो. त्या साथे लई जवानू रहे छे. ज्या तमे काम करो छो. तमे नोकरी करी रहा छो. अथवा जे पन तमारों व्यवसाय होई, दुकान होई के धंदो होई, त्या तमारे आ जड़ने लई जवानू छे, अने आ जड़नों छंटकाव करवानों छे जे रिते तमे घरमा जड़नों छंटकाव करयो हतो, तेवीज रिते तमारे मंत्र बोलीने, ते जड़नों छंटकाव त्या पन करवानों छे, एटले के तमेज, या बेसो छो, व्यापार करो छो, त्या जड़नों छंटकाव करवानों छे, जे रिते तमे घरमा करयो हतो, ते रितेच करवानों छे, मित्रो आम करवाथी नुक्षानी बंध थाई जशे, तमारा धन्धामा तेजीनों माहोल हमेशा बन्षे, माता लक्ष्मीनी विशेश कृपा प्राप्त थाशे, तेना थी घर माथी नकारात्मक शक्तियों हमेशने माटे दूर थाई जशे, मित्रो आ तोनु ध्यान राखवामा नहीं आवे, तो तमने आ उपाय करवाथी कईपन लाभ नहीं मले, जैम के, जो आ उपाय करनार कोई महिला होए, तो तेने मासिक धर्म दर्म्यान आ उपाय न करवो जोईए, ते उपरांत आ उपाय करनारे सात्विक भोजन्ज लेवू जोईए, तेमज आ उपाय करता पहला सूर्यने जड़ अवश्य अरपन करवू जोईए तेमज आ दिवसे उपाय करनारे वाड अने नखन कापवा जोईए मित्रो देव उठी एकादशी एटलेके तुलसी विवाहना शुब दिवसे एक अन्य विशेश उपाय छे जे तमारे अवश्य करवोज जोईए तो चालो जानिये ते खास उपाय विशे मित्रो अउपाय करवा माटे सवप्रथम एक सफेद कपडामा एक मुठी चोखा लई तेना पर एक रुपियानों सिक्को मुकी तेनी पोटली बनावी लेवानी रहेशे अने त्यारबाद शिव मंदिर मा जईने सवप्रथम एक बीली शिवलिंग पर अरपन करवानू रहेशे तमे जे चोखानी पोटली बनावी राखी छे तेने शिवलिंगने स्पर्श करावी ने पोतानी साथे लई आववानी रहेशे तेने तमारी तीजोरी के व्यापारनी जग्याए राखवानी रहेशे जो एकदशीना दिवसे आ सरण उपाय करी लिधो तो तमारा तमारा दोश दूर थाई जशे तो भाला मित्रो तमने आजनो आ वीडियो खुबज पसंद आवयो हशे तेथी आव वीडियो ने एक लाइक करीने तमारा सगा भालाने शेर जरूर्थी करजो अने कॉमेंट मा जय मा लक्ष्मी जरूर्थी लखजो वीडियो ने अंत सुधी जोवा बदल तमारो खुब खुब आभार जय माताजी